नमस्कार and welcome you all at Indo Pathshala. आज का हमारा टॉपिक है Ocean Currents. चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले हम Ocean Currents के डेफिनेशन को समझ लेते हैं कि अ, आ, मतलब आखिर ocean current है क्या। देखिए, जो करंट्स हैं ये होती हैं अक्सर आपकी धाराएं, मतलब पानी में चलने वाली जो धाराएं हैं वो होती हैं आपकी करंट्स। लेकिन जब ये धाराएं अपना रूप बदल करके बड़ी हो जाती हैं, इनका जो मार्जिन है वो बड़ा हो जाता है, तो ये बन जाती हैं वेव्स। ओके, तो सबसे पहले अगर हम देखें तो मूवमेंट जो पानी का होता है वो दो तरह से ही होता है। पहले होता है आपका हॉरिजॉन्टल मूवमेंट, है ना, और एक होता है आपका वर्टिकल मूवमेंट। हॉरिजॉन्टल मूवमेंट में मूवमेंट में आपका पहले वेव्स आ जाती हैं और करंट्स आ जाती हैं। वर्टिकल में अगर हम बात करते हैं तो फिर टाइड्स होते हैं, सर्ज होते हैं और अपवेलिंग होता है। तो ये अपवेलिंग वगैरह क्या होता है, प्रेशर की वजह से सारी चीज़ें उठती हैं। सर्ज में क्या होता है, सर्ज होता है सीरीज ऑफ वेव्स, मतलब एक तो आपकी करंट्स हैं जो इसमें उनका लेवल कम है और पानी की सतह के नीचे जो उनका सरफेस है उसके जस्ट नीचे और उसके ऊपर वाला पार्ट भी, जाहिर सी बात है दोनों आ, वो मूव करता है। अब वो मूव कैसे करता है पूरी कहानी भी बताऊंगा आपको आगे। और लेकिन जब हम बात करते हैं वेव्स की तो वेव्स अक्सर ऊंची होती हैं, है ना, और वो वेव्स उसी को हम आगे आगे टाइड बोल देते हैं, अगला ही रूप है उसका। तो वर्टिकल और जो आपका वर्टिकल मूवमेंट है उसमें आपका टाइड्स, सर्ज और अपवेलिंग होता है। वहीं बात हम करें हॉरिजॉन्टल की तो इसमें आपकी वेव्स और करंट्स आती हैं। तो मूवमेंट आपका दो ही तरह का होता है। अब एक चीज़ और भी इसमें जाननी ये जरूरी है कि आखिर ये मूवमेंट होता क्यों है, क्योंकि इस चीज़ को आपको इसमें ऐसे याद रखना है कि हमारी पृथ्वी है गोल, ठीक है, इस स्फेयर है, तो मतलब गोल ही मान के चलो, मैं बार बार गोल ही बोलूँगा, स्फेयर को आप मतलब माइंड में रखेंगे अपने। तो स्फेयर है, बीच में आपका आता है आपका इक्वेटर, ठीक है, ऊपर आ गया आपका नॉर्थ पोल, नीचे आ गया आपका साउथ पोल। तो यहाँ पे जो सेंस है, जो कोरियोलिस फोर्स लग रहा है, उसकी वजह से आपका जो वाटर है वो मूव करता है। जो नॉर्दर्न हेमिस्फेयर, ये है सदर्न हेमिस्फेयर, मतलब आप लोगों को इतना अंदाजा होगा कि ऊपर वाला आपका पोर्शन है नॉर्दर्न हेमिस्फेयर और नीचे आपका सदर्न हेमिस्फेयर। दोबारा क्लियर करके बना लेते हैं, इक्वेटर, नॉर्थ और साउथ। तो जो आपका नॉर्दर्न वाला पोर्शन है उसमें जो धाराएं हैं, ठीक है, यानी कि जो आपकी करंट्स हैं वो क्लॉकवाइज यानी इस सेंस में चलती हैं, कि मतलब इस सेंस में ऐसे बढ़ेंगी, ऐसे जाएंगी, ऐसे, और फिर इस सेंस में बढ़ेंगी। लेकिन आपके सदर्न पोर्शन में ये काउंटर वेलिंग या फिर एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट करती हैं। इसको भी मैं पूरे map के थ्रू आपको समझा दूंगा, ठीक है। अब जो आपका पृथ्वी है हमारी, है ना, जो पृथ्वी है बीच में इक्वेटर, अब इसके ऊपर जो जाएंगी वो इस तरह से जाएंगी, जबकि नीचे वाली इस तरह से जाएंगी।
ये शॉर्ट में समझा दिया मैंने आपको। इसके अलावा ocean currents are large masses of surface water that circulates in regular pattern around the oceans. ये रेगुलर पैटर्न में ही मतलब हमेशा फॉलो करते हैं एक दूसरे को। इसके अलावा those that flows from equatorial region to polewards have a higher surface temperature and are warm currents. इसको मैं आपको अभी समझा देता हूँ, पढ़ लेते हैं पूरा। इसके अलावा थर्ड पॉइंट लिखा हुआ है, those that flow from polar regions to equator wards have a lower surface temperature and are cold currents. ये ये कहना चाह रहा है कि जो ये एनसीईआरटी की लाइन है पूरी लिखी हुई कि इक्वेटर जो आपकी पृथ्वी है, यहाँ पे आ गया आपका सन, ठीक है, मान लो ये सन है, तो इसकी जो धारा, जो इसकी जो रोशनी पड़ रही है डायरेक्ट सन की जो रेज पड़ रही हैं वो इस पोर्शन पे ज़्यादा पड़ रही हैं। तो जो इक्वेटर के पास वाला पानी है वो हमेशा क्या होगा, वो वार्मथ होगा, वो थोड़ा सा गर्म होगा रादर देन आपका north pole to south pole. यहाँ आपको ठंडा पानी मिलेगा। वहीं हम बात करते हैं जब इक्वेटर से <clears throat> धाराएं नीचे से ऊपर की तरफ जाती हैं, पोल्स की तरफ जाती हैं, तो ठंडा पानी, माफ़ करें, गर्म पानी ठंडे की तरफ बढ़ता है। यहाँ पे हमारा गर्म पानी वो ऊपर की तरफ ठंडे की तरफ बढ़ता है। लेकिन जब हमारे हम पोल्स की बात करते हैं, पोल्स से पानी जब नीचे की तरफ इक्वेटर की तरफ आता है तो वो ठंडा पानी होता है और गर्म की तरफ बढ़ता है, ठीक है। तो सिंपल लाइन में ऐसे हम याद कर सकते हैं कि ऊपर ठंडा पानी है, बीच में गर्म पानी है। ये जाएगा तो गर्म पानी ऊपर मिलेगा और वो ऊपर से आएगा तो ठंडा पानी गर्म में मिलेगा, ठीक है। हर तरह से बता दिया है, यहाँ पे आपको ये क्लियरिटी हो जानी चाहिए। नेक्स्ट, आप ये शब्द हमारे को समझना जरूरी है कि कन्वेक्शन, कन्वेक्शन इस वीडियो को आप ध्यान से देखिए, कन्वेक्शन असल में है क्या, आ, ध्यान से देखिए इसको, अभी समझाता हूँ। जो कन्वेक्शन है इसको हम ज्योग्राफिकल टर्म में बोलते हैं संवहन। संवहन क्या होता है कि जो पानी है, जो वाटर है, जो उसका गर्म स्थान से ठंडे स्थान की तरफ मूवमेंट, ठीक है। अब इसको इस तरह से समझो आप कि बीच में जा रही है आपकी इक्वेटर, ठीक है। अब ये इक्वेटर के दोनों तरफ पानी है, मैंने बताया ना अभी आपको एंटी क्लॉकवाइज चलती हैं। जो आपका धाराएं हैं, जो करंट्स हैं, वो इस फॉर्म में चल रही हैं। आप इसको इस तरह से समझ सकते हैं कि नॉर्थ पोल से ठंडी धाराएं नीचे आई, यहाँ से वाम धाराएं ऊपर की तरफ बढ़ रही हैं और ये इस तरह से क्लॉकवाइज मुड़ मुड़ जाती हैं। उसी तरह से जब हम यहाँ से मुड़ते हैं तो ये इस तरफ मुड़ जाती हैं, जबकि नॉर्थ पोल वाली आपकी इस तरफ मुड़ जाती हैं। तो एक मतलब क्लैरिटी उस चीज़ में है, कन्वेक्शन है, गर्म पानी का गर्म स्थान से ठंडे स्थान की तरफ बढ़ना, ठंडे पानी में मिल जाना।
इट्स कॉल्ड आपका कन्वेक्शन, यानी कि ये संवहन है। अगर हम बात करते हैं अब नेक्स्ट पे कि असल में जो आपकी धरती पे हम जब मापते हैं, जब गणना करते हैं, उसको हम मेज़र करते हैं, तो आपकी मेज़र कोल्ड वार्म जो ग्लोबल Ocean currents हैं वो इस प्रकार देखने को मिलती हैं। ये पूरा वर्ल्ड का मैप है और हमारे हमें इस तरह से ये पूरे वर्ल्ड विश्व में फैली हुई मिलती है। नेक्स्ट जो आपकी पीपीटी है पेज, मैं उसको समझाऊंगा आपको। इसको आप ओवरऑल एक बार देख लीजिए। कुल मिलाकर के बीस पच्चीस ही निकलती हैं, ठीक है। बाईस आपकी ये हैं, पर इनमें बाईस मेजर ही सारी नहीं है, और छोटी छोटी हैं सारी ज़्यादातर, लेकिन कुछ बड़ी हैं, वो मैं आपको प्रोनाउंशिएट कर दूंगा। साथ ही यहाँ पे कोल्ड करंट्स हैं, ये सारी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये गिनती की आठ ही हैं, ठीक है। अब इसके अलावा कुछ फैक्ट भी हैं वो आपको जो याद होने चाहिए, जो पता होने चाहिए। असल में इनके रीज़न क्या हैं कि ये फॉलो मतलब एक दूसरे को फॉलो क्यों करती हैं या फिर इस तरह से संवहन कन्वेक्शन क्यों करती हैं वर्ल्ड में। रीज़न क्या है इनके फॉलोइंग करंट का? सबसे पहले तो इनका विंड, जो पवने हैं, जो पवन है वो तेज़ चलती है। हमारे को अपने ये एरिया में रहने में पता नहीं चलता, लेकिन समुद्र के ऊपर हवाएं अक्सर बहुत तेज़ चलती हैं, तो वो भी इनका जो मूविंग डायरेक्शन है उसको अफेक्ट करती हैं। साथ ही जो स्लोप है, स्लोप कह लीजिए या फिर जब जीसी लियोंग या फिर आप हायर स्टैंडर्ड वाली Geography की बुक्स पढ़ते हैं तो उसमें उसको ग्रेडियंट कहा जाता है, ठीक है। इसको इस सेंस में समझ सकते हैं कि ये मैप जो है ये गोल मैप को बड़ा कर दिया गया है। असल में पृथ्वी तो हमारी सफायर है, स्फीयर है, गोल है, तो कहीं ना कहीं स्लोप की वजह से पानी एक नीचे की तरफ प्रेशराइज होता है, ठीक है। तो सेकंड रीज़न तो इसमें देखने को मिल जाता है, आ, है ना। और ये मतलब राउंड कह लीजिए या फिर स्फीयर कह लीजिए धरती को। थर्ड में देखें तो फिर डेंसिटी लेवल हो सकता है। डेंसिटी लेवल कैसे डिसाइड होता है? ये डिसाइड होता है आपका सैलानिटी से। जो सैलाइन वाटर है वो भारी होता है, जबकि जो आपका मीठा वाटर है या फिर जो आपका स्वीट वाटर है वो हल्का होता है। तो सैलानिटी का लेवल भी आपका समुद्र में अलग अलग देखने को मिलता है। उसके हिसाब से जो डेंसिटी वाला वाटर है वो ऊपर हो जाता है क्योंकि वो भारी होता है, वो नीचे चला जाता है, जबकि जो आपका जिसमें सैलानिटी कम होती है वो वाटर ऊपर आ जाता है। तो अक्सर ऊपर जो भारी वाला है वो उसको नीचे की तरफ दबाता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये फैक्टर मिलता है आपको। थर्ड आता है आपका टेम्परेचर। टेम्परेचर देखने को मिलता है कि इक्वेटर के पास वाली जो आपकी जो समुद्र का पोर्शन होगा वहाँ पे पानी गर्म होगा, जबकि पोल्स के पास आपको पानी ठंडा मिलेगा। तो ठंडा पानी अक्सर हैवी होता है और वो गर्म पानी को दबाता है, तो उसकी वजह से पानी में मूवमेंट चालू रहता है। इसके अलावा लैंड को देखने को मिलता है हमें। जब हम नॉर्थ पोल की बात करते हैं तो इस पर हमारे को लैंड ज़्यादा मिलते हैं, जबकि सद जो आपका सदर्न पोर्शन है यहाँ पे लैंड कम है, वाटर ज़्यादा है, तो ज़्यादातर आपको करंट सदर्न हेमिस्फेयर में देखने को मिलेंगी रादर देन नॉर्दर्न हेमिस्फेयर, ठीक है। तो ये भी एक आपका फैक्टर मिलता है इसमें। अर्थ का रोटेशन, इसको हम कोरियोलिस फोर्स की वजह से, कोरियोलिस फोर्स में मेज़र कर सकते हैं कि अर्थ जो रोटेट करती है उससे जो कोरियोलिस फोर्स निकलता है, ठीक है, उसकी वजह से प्रेशर होता है पानी के ऊपर, तब वो रोटेट करता है। साथ में आपको ये याद रखना है कि करंट, जो करेंट्स होती हैं, जो आपकी ये करेंट्स हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं धरती पर हीट के डिस्ट्रीब्यूशन में, है ना, क्योंकि गर्म पानी लेकर के ये ऊपर जा रही हैं, ठंडा पानी लेकर के नीचे आ रही हैं। जो एरिया बन रहा है कन्वर्जेंस वाला, वो वहाँ पे अक्सर जो कन्वर्जेंस एरिया होता है वहाँ पे फिशिंग काफ़ी अच्छी हो जाती है। वहाँ के आसपास के जो देश हैं वहाँ पे मौसम अक्सर सुहावना रहता है। तो हीट के डिस्ट्रीब्यूशन में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं ये आपकी करेंट्स, ठीक है। और आपको जो फैक्ट याद रखना है कि वो ये है कि जो इक्वेटोरियल करेंट्स हैं, जैसे कि मैंने अभी आपको डिस्कस किया, जो इक्वेटोरियल करेंट्स हैं वो आपकी वार्म हैं, ठीक है। वहीं अगर हम बात करें पोलर करेंट्स की तो वो आपकी कोल्ड होती हैं, ठीक है। नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में लैंड ज़्यादा है तो वहाँ पे करेंट्स कम देखने को मिलेंगी। साउथ में आपको करंट आपका लैंड कम है तो आपको करेंट्स ज़्यादा देखने को मिलेंगी, ठीक है। वहीं अगर हम बात करें ऐसे एरिया जहाँ पे वार्म और कोल्ड करेंट्स मिलते हैं, ठीक है, जहाँ पे इनका जो पानी आपस में मिलता है, आप इसको अभी गूगल पे जाके ना गल्फ स्ट्रीम का कन्वर्जेंस सर्च करना तो आपको वहाँ पे पानी का ना कलर अलग अलग देखने को मिलेगा। वो जो कलर अलग देखने को मिलता है वो कन्वर्जेंस वाला एरिया है। अक्सर पानी जहाँ अलग हो रहा होता है, ठंडा पानी गर्म पानी से मिल रहा होता है, अधिक सलाइन वाला वाटर कम सलाइन वाले वाटर से मिल रहा होता है, वहाँ पे नेचुरल जो वाटर पे एक लाइन दिखी हुई नजर आती है ना, वो इन्हीं रीजंस की वजह से होती है। और ऐसे रीजंस में फिशिंग बहुत अच्छी होती है, मौसम अक्सर क्लाइमेट यहाँ पे जो होता है वो अच्छा रहता है ज़्यादातर, ठीक है। साथ में यहाँ पे बहुत सारे आ, कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं, देखने को मिलते हैं। वो क्या-क्या होते हैं आपकी सारी चीज़ अभी सीख ही लो ना एक के साथ। यहाँ पे रेन अक्सर जब ठंडा और मौसम तो मॉइस्चर काफ़ी ज़्यादा हो जाता है, तो बारिश ठीक ठाक होती है। फॉग की काफ़ी ज़्यादा समस्या देखने को मिलती है। और एक बहुत इम्पोर्टेंट ये अफेक्ट करती हैं धरती पे, वो है डेजर्ट का फॉर्मेशन। अब डेजर्ट का फॉर्मेशन होता क्यों है वो इस तरह से समझिए, मतलब एक फैक्टर और है डेजर्ट फॉर्मेशन के लिए ना, कोल्ड करेंट्स आपकी जिम्मेदार होती हैं। अब कोल्ड करेंट्स कैसे होती हैं? कोल्ड करेंट्स जहाँ पे जाएंगी वहाँ पे हाई प्रेशर रीजन बन जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये हैवी होती हैं, ये हाई प्रेशर को क्रिएट करती हैं। जब हाई प्रेशर जोन बन जाएगा तो वहाँ पर आपका एक तरह से दूसरी प्रकार की जो वो है ना करेंट्स, वो वहाँ पे कवर मतलब एंटर नहीं कर पाएंगी, क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी डेंसिटी ज़्यादा है वाटर की, तो दूसरे टाइप का जो करेंट्स हैं वो इसमें एंटर नहीं कर पाएंगी। इससे क्या होगा कि जो आपका ना एरिया है वहाँ पे मॉइस्चराइज़र कम हो जाएगा। जब मॉइस्चराइज़र कम होगा तो बारिश नहीं होगी, और जब बारिश नहीं होगी एक लॉन्ग टर्म में तो वहाँ पे डेजर्ट का फॉर्मेशन हो जाएगा। एग्जाम्पल के तौर पे आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि वर्ल्ड में जितने भी आपको रेगिस्तान मिलेंगे, डेजर्ट मिलेंगे, वो लैंड के वेस्टर्न एरिया में देखने को मिलेंगे। सिंपल सा एग्जाम्पल, हमारा प्यारा इंडिया, इंडिया के वेस्टर्न पार्ट यानी कि राजस्थान में डेजर्ट का बना होना, ठीक है। यहीं अगर हम बात करें सहारा का, तो अफ्रीका के वेस्टर्न पार्ट से ही, मतलब जो सीवियर डेजर्ट देखने को मिलता है आपको, वो आपको वेस्टर्न पार्ट में देखने को मिलता है, ठीक है। इस तरह के सारे एग्जाम्पल आपको इसमें देखने को मिल जाएंगे। तो कन्वेक्शन आपको समझ में आ गया होगा। हाँ, एक चीज़ और है जो अक्सर पेपर में पूछी जाती है, वो है आपका आ, पेरू का करंट। जो पेरू की करंट है ना, इसको हम्बोल्ट करंट भी कहा जाता है। अब इसके अलावा देखते हैं, इसमें मैंने मेंशन कर रखा है, नीचे लिखे हुए हैं सारी, कि आपकी कोल्ड करंट्स कौन कौन सी हैं। तो जब हम बात करते हैं कैलिफोर्निया करंट की, क्योंकि कैलिफोर्निया ऊपर कनाडा से नीचे आपको देखने के लिए मिलेगा, तो कैलिफोर्निया करंट हो गई, ये यूपीएससी के प्री में क्वेश्चन भी आया था। हम्बोल्ट करंट या फिर पेरू की करंट इसको देखने को मिल सकती है, कहा जा सकता है ये आपकी कोल्ड है, ठीक है, ये ठंडी जलधाराएं हैं। लैब्राडोर जलधारा आपकी करंट हो गई, कैनरी करंट हो गई, Benguela current, Falkland current, West Australian current और आपकी ये ओहस्क करंट, ये आपको इस एरिया में देखने के लिए मिलती है रशिया की तरफ, ठीक है। ये मेन करंट है आपकी जो कि कोल्ड करंट है। तो जो ब्लू वाली से मेंशन है वो सब आपकी कोल्ड करंट्स है। नेक्स्ट पीपीटी जो पेज है आपको उसमें मैं समझाता हूँ अभी। वार्म करंट्स में हमें देखने को ये बाईस धाराएं हैं करंट्स जो देखने के लिए मिलती हैं, कौन कौन सी हैं इनको आप यहाँ पे देख सकते हैं। जो आपको मेनली याद रखनी है उसमें आपको ये नॉर्थ पैसिफिक ड्रिफ्ट, साथ ही north equatorial current, south equatorial current ये वाली, साथ में आपको गल्फ स्ट्रीम मोस्ट इंपॉर्टेंट है, गल्फ स्ट्रीम आपका इस तरफ आपको मिलेगी गल्फ स्ट्रीम देखने के लिए, अभी समझाऊंगा बहुत अच्छे से। uh, नीचे आते हैं तो इक्वेटोरियल काउंटर काउंटर करंट, जो इक्वेटोरियल काउंटर करंट है वो आपका ये वाला पोर्शन है, इसमें देखने के लिए मिलेगी। अक्सर वो काउंट वैसी करंट्स जो विषुवत रेखा पर इस्टेब्लिश करती हैं अपने आप को, वो कहलाती हैं counter currents, equatorial counter currents, क्योंकि ये एक ऐसा जोन बनाती हैं, क्योंकि हमने अभी पढ़ा था, मैंने आपको बताया कि इक्वेटोरियल से जो करंट्स होंगी वो यहाँ से ऊपर की तरफ जाएंगी, यहाँ से नीचे की तरफ आएंगी, लेकिन जो आपकी काउंटर करंट्स हैं, इक्वेटोरियल काउंटर करंट्स, ये इसी पर घूम जाती हैं इस तरह से, ठीक है। तो इनकी ये एक्सेप्शन के तौर पर इसको याद रखना है।
ओके, नेक्स्ट देखेंगे तो आपका मानसून कर्रेंट्स, मानसून कर्रेंट्स जो इनकी, इनका डायरेक्शंस होता है ये इसको तक चेंज कर देती हैं। तो मानसून कर्रेंट्स आपको अक्सर पोलर रीजन्स में देखने के लिए मिलेंगी, ठीक है। वहीं हम बात करें तो मोजाम्बिक, मोजाम्बिक करंट ये आपको इस एरिया में देखने के लिए मिलेगी, बस अभी समझाऊंगा इसको। माफ़ करें, इस तरफ नहीं है, ये इस तरफ है, इस तरफ अफ्रीका के नीचे मोजाम्बिक करंट आपको यहाँ देखने के लिए मिलेगी। जापान की करंट है, ये आपकी गर्म जलधारा है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और सबसे इंपॉर्टेंट है आपकी इसमें आपकी ये ईस्टर्न ऑस्ट्रेलियन करंट आपको इस तरफ मिलेगी। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट पेज की तरफ, जो हमारा बहुत इंपॉर्टेंट पेज है, वो आता है ये वाला। ये सारी वो जलधाराएं हैं जो आपको ठंडी मतलब कोल्ड और वार्म करंट में डिस्क्राइब करती हैं। कौन-कौन सी हैं वो आपको इनकी लोकेशन याद रखनी है कि कौन से देश के पास मिलती है, ताकि आप क्वेश्चन को करेक्ट, कनेक्ट कर पाएँ, ठीक है। सबसे पहले आपकी बहुत इंपॉर्टेंट जो है वो है आपकी ये क्यूरोशियो, ठीक है। ये आपको जापान और चाइना के आसपास मिलेगी। और यहाँ पर है आपकी ये ओहायो, ओहायो के ही ऊपर इस रीजन में मिलती है, या देखने को मिलती है आपकी ओहास्क, है ना, ओ के ओ, ओ के एच ओ टी एस के, ओहास्क जलधारा। ये आपकी ठंडी है, ओहास्क वाला मैंने कोल्ड करंट में बताया था अभी आपको। ओके, तो ये है आपकी वेस्टर्न, वेस्टर्न ऑस्ट्रेलियन। देखिए ये ब्लू से है तो मतलब ये ठंडी जलधारा है। वहीं पर हम बात करते हैं ईस्टर्न करंट की, तो ये आपकी वार्म करंट है। तो ये इसका देखो करंट में बन कैसे रही है, ये है आपका इक्वेटोरियल, इक्वेटर, ठीक है। इक्वेटर से साउथ इक्वेटोरियल जो आपकी करंट है वो यहाँ से आई और ये टर्न किस तरफ हो गई है, मोजाम्बिक करंट की तरफ नीचे टर्न हो गई है। अब नीचे आपका आता है पोलर, पोलर से सारी आपकी चलती हैं काउंटर वेलिंग पार्ट में, यानी कि किस तरफ, इस तरफ चलेंगी, ठीक है। कोई सी भी जलधारा होगी आपकी इस तरफ चलेगी। तो यहाँ से या एग्जाम्पल के तौर पे साउथ इंडियन करंट जो थी ये ऊपर मुड़ गई और कोल्ड करंट आपका यहाँ पे जाता है। तो एग्जाम्पल के तौर पे आपको समझ में आ जाएगा कि रेगिस्तान मिलता है ऑस्ट्रेलिया के इस पोर्शन में, ठीक है। कर आप मेरे को कमेंट करके बताइए इस तरफ कौन सा रेगिस्तान है। तो ये क्लियर हो गया होगा आपको किस तरह से काम कर रही है। ये देखो ये इस तरह से काउंटर वेलिंग हो गई। यहाँ पे ये वाली आपकी बेंगोला की धारा थी, ये ऊपर गई, ऊपर आपकी साउथ इक्वेटोरियल करंट दोबारा आ गई, मिल, मिल, मतलब देखिए आपको ये इक्वेटोरियल से दोबारा, इक्वेटर से दोबारा नीचे की तरफ, नीचे आकर के ठंडी जलधारा आपकी ब्राज़ील की जलधारा है, माफ़ करिए गर्म जलधारा है ब्राज़ील की, इसमें आकर के मिली। और ब्राज़ील की जलधारा मिलती है नीचे आकर आपको साउथ अटलांटिक की करंट में। तो दोबारा से इस तरफ ये पोर्शन बना, मतलब इस तरफ बढ़ रहा है ये ऐसे इस सेंस में।
ये भी आपको इस तरफ मिल रहा है गोल बनता हुआ। और अगेन साउथ पैसिफिक आपकी जो करंट है, और ये ठंडी जलधारा है, वहीं आपकी पेरू वाली जो आपकी कोल्ड करंट है यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाती है। और अगेन साउथ इक्वेटोरियल जो आपकी वार्म करंट है, ये वाली सिचुएशन दोबारा आपको देखने के लिए मिल गई। अब यहाँ पे आपकी गल्फ स्ट्रीम दोबारा देखिए, मैंने बताया था यहाँ पे चलेंगी आपकी क्लॉकवाइज, इक्वेटर से ऊपर चलेंगी क्लॉकवाइज सारी, और यहाँ चलेंगी सारी आपकी काउंटर क्लॉकवाइज। तो इस चीज़ को आप यहाँ से समझ सकते हैं। अलास्का, कैलिफोर्निया जलधारा, ये क्वेश्चन आया था यूपीपीसी, ओ, यूपीएससी में। तो ये आपकी गल्फ स्ट्रीम, नॉर्वेजियन ये आपकी, अ, हॉट है, मतलब वार्म करंट है। यहाँ पे मिलेगी आपको ये अगलुहास की जलधारा करंट। तो यहाँ पे मैंने आपको सारी डिस्कस कर दी हैं जो इम्पोर्टेंट थी, आप इसको खुद से एक बार पढ़ें। अब कर बढ़ते हैं हम आगे की तरफ। अ, इंडियन Ocean current, अ, कौन-कौन सी हमारे को देखने के लिए मिलती हैं, तो नॉर्थ इक्वेटोरियल करंट आपको मिलेगी नीचे, अ, साउथ इंडिया की तरफ। इक्वेटोरियल काउंटर करंट मैंने बताया था क्योंकि इस तरफ से गुजरती है आपकी कौन सी, ये इक्वेटर गुजरता है, ठीक है, इक्वेटर गुजर रहा है यहाँ से, तो यहीं पर आपकी मिलेगी इक्वेटोरियल करंट, काउंटर करंट। तो क्योंकि वो इक्वेटर के पास से ही निकल जाती है, ये रहा ना, दिखाया था यहाँ पे, ये रही देखो, इसको मेंशन करो, देखो ये रही इक्वेटोरियल काउंटर करंट। तो यही वाली पोर्शन है जो मैं आपको नेक्स्ट दिखा रहा हूँ कि यहाँ से निकली है आपकी इक्वेटर और यहीं पे घूम गई आपकी ये, तो इसी की वजह से इसको इक्वेटोरियल काउंटर करंट बोला जाता है। ना ये उधर की रहती है ना इधर की, दोनों तरफ से हिसाब बराबर रखता है इसका। तो ये सारी चीज़ें हम देख चुके हैं, अगलुहास वाली, बेंगुएला और मोजाम्बिक, ये तीनों तरफ से अफ्रीका को घेरे हुए हैं, ठीक है। अब यहाँ से देखते हैं कुछ एमसीक्यू ताकि आपको क्लैरिटी रहे। क्वेश्चन है ocean currents are examples of, मतलब महासागरीय धाराएं किसका उदाहरण है, इसको हमने शुरू में ही समझा था। आंसर है ऑप्शन ए, ये एग्जाम्पल है आपका कन्वेक्शंस का। कन्वेक्शन क्या होता है आपको, वार्म, वार्म एरिया से कोल्ड एरिया की तरफ पानी का, वाटर का मूव होना ही आपका कन्वेक्शन है। तो कन्वेक्शन टेक्स प्लेस, ये सब वही सारी चीज़ें आपकी लिखी हैं। यहाँ आपको, आपको ये याद रखना है वो ये है कि कन्वेक्शन आपका लिक्विड और गैस दोनों फॉर्म में होता है, ठीक है। और वॉल्केनिक इरप्शन इसमें आपको देखने के लिए मिल सकता है, और Ocean Currents यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल सकती हैं, किसकी वजह से, कन्वेक्शन की वजह से, presence of convection in current. So next question है Gulf Stream is type of which type of current. तो इसको हमने मैंने आपको मेंशन किया था कि ये आपकी एक वार्म करंट है, ठीक है। तो option A is the answer.
Labrador current is which type of current? तो आंसर है ऑप्शन बी, ये आपकी कोल्ड करंट है। Next question is jet streams are an example of, तो ये एग्जाम्पल हैं एयर करंट्स की। वाटर करंट्स की तरह ही आपका एयर बेल्ट होती हैं जो कवर करके रखती हैं पृथ्वी को चारों तरफ से। खैर अगर मैं उसको भी एक्सप्लेन करूंगा तो काफ़ी लंबा सेशन हो जाएगा, उसको मैं नेक्स्ट वीडियो में आपका ट्राई करूंगा कि मैं एयर करंट्स को कवर कर लूँ। फिलहाल जेट स्ट्रीम याद रखिए, ये एयर करंट्स का पार्ट है। Which among of the following given oceans does El Nino occur? तो ये एग्जाम्पल है ऑप्शन बी, पैसिफिक ओशन की वजह से आपका एल नीनो की घटना होती है। ठीक है, तो नेक्स्ट अल नीनो मेनली आपका वर्क करता है जो आपकी पेरू या फिर हम्बोल्ट करंट थी वहाँ पे, और ये जो आपकी लाई करती है ये लाई करती है पैसिफिक ओशन में। स्पेशली जब पैसिफिक ओशन में टेम्परेचर राइज होता है, ठीक है, तो भारत या फिर इंडिया में जो आपका मानसून है वो बिगड़ जाता है, तो इसका डिसबैलेंस होना ही ये एल नीनो की वजह से होता है। ये फिलहाल जो ये घटना हो रही है ये क्वेश्चन डिपेंड करता है इसके ऊपर, और जो घटना हो रही है ये होती है आपकी पैसिफिक ओशन में। इसको आप यहाँ से समझ सकते हैं, वीडियो को ध्यान से देखिए। देखिए इसको अल नीनो और ला नीनो एक्सप्लेन किस तरह से ये किस तरह से वर्क कर रहा है। देखिए ट्रेड विंड्स हैं आपकी, वो इस तरफ मूव करती हैं, ठीक है, this is called El Nino warm ocean. Well, आप इस वीडियो को देखिए और पूरा करिए, हम बढ़ते हैं आगे की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, which among of the following is the busiest ocean trade route? So answer is option C, North Atlantic route is the busiest ocean route, मतलब ट्रेड रूट है ये। तो ओके, तो C is the answer. Next है which current is called Humboldt current? तो Peru current is also known as Humboldt current, इसको मैंने डिस्कस किया था। और ये गैलापागोस आइलैंड जो है आपके, वहाँ पे जा कर के टर्न हो जाती हैं नीचे की तरफ। तो answer B, B is the answer. Peru current is also known as Humboldt current. Next देखिए आप, और ये आपको यहाँ मिलेंगी साउथ अमेरिका में इस वाले वेस्टर्न की तरफ। तो वेस्टर्न एरिया आपका क्या है, इक्वाडोर के जस्ट बराबर में गैलापागोस आपके आइलैंड है, वहीं पर आपको मिलेगी हम्बोल्ट या फिर पेरू करंट।
नेक्स्ट है which ocean current joins with the Labrador current. तो लैब्राडोर आपका ये रहा, यहाँ पे ऊपर है आपका ये डेविस स्ट्रेट, लैब्राडोर करंट आपको इस तरफ देखने के लिए मिलेगा ये, ठीक है, न्यू फाउंडलैंड आइलैंड के जस्ट ईस्टर्न ईस्टर्न साइड पे, और उसी के नीचे है आपकी गल्फ स्ट्रीम जो कि आपकी एक गर्म जलधारा है, ठीक है। और ये काफ़ी बड़ा फेमस एरिया है जहाँ पे फिशिंग की जाती है, और यहाँ से फिर इसके साथ मिलकर ही गल्फ फिशिंग के साथ मिलकर के ऊपर की तरफ टर्न हो जाती है। तो इसका आंसर है ऑप्शन डी, ये मिलती है आपकी फ्लोरिडा करंट से। लैब्राडोर धारा महा किस महासागर मतलब किस महासागरीय धारा से मिलती है, ये पहले मिलती है आपकी फ्लोरिडा करंट से और उसके बाद गल्फ ऑफ स्ट्रीम में। नेक्स्ट है which one of the given ocean currents is the largest and most powerful surface current on the earth. तो सबसे पावरफुल करंट है वो आपकी मिलेगी आपको कहाँ पे, अंटार्कटिक सरकमपोलर करंट। इसको आप इस तरह से समझिए क्योंकि ये एक लैंड कवर एरिया मिलता है यहाँ पर आप, यहाँ पे आपको, ठीक है, अंटार्कटिक वाला, और जो करंट्स होती हैं वो इसी बीच में आसपास रह जाती हैं काउंटर वेलिंग पोर्शन में, तो यहाँ पे आप इसको देख सकते हैं। ओके, नेक्स्ट है निम्नलिखित विकल्पों में गर्म जल महासागरीय धारा ज्ञात कीजिए या फिर find out the warm ocean current in following options. तो जो वार्म है वो है आपकी ईस्ट ऑस्ट्रेलियन करंट, जबकि वेस्ट ऑस्ट्रेलियन करंट आपकी कोल्ड करंट है, ठीक है। क्वेश्चन है where does the cold Labrador current bring nine months of winter. तो वो आंसर है option A north northern Sweden, ठीक है। तो नॉर्दर्न स्वीडन में ही लैब्राडोर जो कि आपकी एक कोल्ड करंट है उसकी वजह से साल के नाइन मंथ तक ठंड का मौसम रहता है, कहाँ पे आपके नॉर्दर्न स्वीडन में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which is या फिर are expected to result in due to global warming. तो ग्लोबल वार्मिंग का कारण है ये सारे ही, जैसे increasing level of sea definitely ये तो है ही है, change in crop pattern no doubt ये भी है, और चेंज इन कोस्ट लाइन तो ये भी इसमें देखने को देखने के लिए मिलता है। नेक्स्ट हमारे पास which among of the following is a warm ocean current of the Pacific Ocean. तो पैसिफिक ओशन में ऐसी कौन सी जलधारा है जो कि आपकी गर्म है या फिर वार्म है, तो उसका आंसर है आपका ऑप्शन ए क्यूरोशियो जलधारा, ठीक है, या फिर क्यूरोशियो करंट। याद रखिए कि इसी को जापान करंट के नाम से भी जाना जाता है और ये ताइवान में बहती है बेरिंग स्ट्रेट से होते हुए, ठीक है, और ये पैसिफिक ओशन की वार्म करंट है। नेक्स्ट है हमारे पास।
Which of the following is cold current, तो इसका आंसर है ऑप्शन डी फॉकलैंड करंट। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये आपको इस एरिया में देखने को मिलेगा ब्राज़ील करंट के नीचे की तरफ। तो ब्राज़ील करंट यहाँ आ रहा आपको ब्राज़ील करंट और इसके नीचे है आपका ये फॉकलैंड करंट, ठीक है। नेक्स्ट है आपका the rhythmic rise and fall of ocean water twice in a day is called. तो डेफिनेटली ये है आपका ऑप्शन डी, ये टाइड है। दिन में दो बार आपका जल का ऊपर या नीचे जाना, ये ज्वार भाटा टाइड कहलाता है, ठीक है। तो नदर्न हेमिस्फेयर यहाँ पे आप इसको समझ सकते हैं इसके थ्रू, जो आपके पोल्स हैं वहाँ पे आपके लो टाइड रहते हैं, जबकि मून और सन आपके इस एरिया में पड़ते हैं, जिसकी वजह से उनके पावर, उनके ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से पानी के जो वाटर है उसकी डेंसिटी में, उसकी अपलिफ्टिंग में अफेक्शन होता है, जिसकी वजह से आपको टाइड देखने के लिए मिलते हैं। तो D is the answer. Next है which of the following is a warm current, तो आंसर is option C, ये आपकी क्यूरोशियो करंट है। तो क्यूरोशियो करंट आपको यहाँ देखने के लिए मिलती है, जो कि एक वार्म करंट है, ठीक है। Next, which of the, uh, which one of the following factors is responsible for the change in the regular direction of the ocean currents in the Indian Ocean? तो वो आंसर है आपका option B, Indian Ocean has monsoon drift. Next है अगुलहास करंट फ्लोज इन, तो ये बहती है आपकी ऑप्शन ए, ये इंडियन ओशन में बहती है, ठीक है। और इंडियन ओशन में किस तरफ, ये मिलेगी आपको अफ्रीका में, और ये वो भी कहाँ पे, ईस्टर्न अफ्रीका में। तो अगलुहास मेडागास्कर के जस्ट नीचे, और ये एक वार्म करंट है। नेक्स्ट आपके पास the the country benefiting the most out of the North Atlantic drift is, तो answer is option C Norway. Okay, तो जो आपकी नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट है उससे ज़्यादा जो सबसे ज़्यादा फ़ायदा होता है वो होता है किसको, नॉर्वे को। Which one of the following oceanic currents is not associated with the Pacific current? तो जो पैसिफिक करंट से आपकी कनेक्टेड नहीं है वो है आपकी कैनरी की जलधारा, ये मिलेगी आपको नॉर्थ अटलांटिक ओशन में, ठीक है। तो कैनरी जलधारा। क्वेश्चन है आपका which of the following is not matched correctly, तो B is the answer, Humboldt current ये आपकी नॉर्थ पैसिफिक ओशन में नहीं आती है। ब्राज़ील करंट आपको साउथ अटलांटिक ओशन में मिलेगी, Gulf stream North Atlantic Ocean में मिलेगी, और अगलुहास आपको इंडियन ओशन में देखने के लिए मिलती है। हम्बोल्ट मिलेगी आपको कहाँ पे, साउथ ईस्ट पैसिफिक ओशन में, ठीक है। गल्फ स्ट्रीम, अम, आपको यहाँ पे ये नॉर्थ अटलांटिक ओशन में, तो हम्बोल्ट आपको मिल गई आपकी south east Pacific ocean. Question है what explains the eastward flows of the equatorial counter current. विषुवतीय प्रतिधारा के पूर्व की ओर प्रवाह को क्या समझा जाता है? इंग्लिश वाला ही ज़्यादा बेहतर था। अ, इसका आंसर है option A, the earth rotation on its axis. ये वही है जो मैंने अब आपको बताया था कि इक्वेटर के ऊपर आपकी ऐसी जलधाराएं जो इक्वेटर पे ही घूम जाती हैं, है ना, इक्वेटोरियल काउंटर करंट कहलाती हैं। तो वो किसकी वजह से था? वो विषुवतीय प्रतिधारा का ही एक एग्जाम्पल होता है। तो यहाँ होता है इस वीडियो का एंड। होप सो आप लोगों को समझ में आ गया होगा और हम एयर करंट को नेक्स्ट टॉपिक में कवर कर लेंगे। Thank you.